Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं, आपको लाइव एग्जांपल हम लोग देखने वाले हैं जो डब्लू पैटर्न और एम पैटर्न का, जो इससे पहले हम लोगों ने डिस्कशन किया था। और आपको मैंने क्लियरली इससे पहले दो वीक पहले मैंने आपको ये दोनों वीडियो बना के दिया था, जहां पे मैंने आपको क्लियरली बोला था जी ये दोनों पैटर्न बहुत ज़्यादा यूजफुल है, आपको अर्ली ट्रेंड रिवर्सल में बहुत ज़्यादा ये आइडेंटिफाई करने में आपको मदद कर सकते हैं। साथ ही साथ इंट्राडे हो या पोजिशनल हो, आप इसको डिफरेंट टाइम फ्रेम पे आपको यूज कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव पैटर्न है और आपके ट्रेडिंग पैटर्न में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट ला सकता है। तो अगर अभी तक आप लोगों ने इस दोनों वीडियो को नहीं देखा है, जाके जरूर देख लीजिएगा, एंड स्क्रीन पे आपको लिंक मिल जाएगा। बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है आपको ये पैटर्न, और आपको ये चीज़ पता होना चाहिए जिससे कि आप जो है यहाँ पे एक अच्छे तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। आज हम लोग इसी दोनों पैटर्न के ऊपर यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल देखेंगे जो इस वीक में आपको बने हैं और जहाँ पे जो है एक अच्छा प्रॉफिट आपको दिखेगा, जो एक अच्छा प्रॉफिट आप बना सकते थे, और आपको वहां पे इन सभी पैटर्न को आइडेंटिफाई करना आना चाहिए। इसलिए आप लोग जो है इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, जिससे कि आगे जब भी आपको ये पैटर्न मिले आप उसको इफेक्टिवली ट्रेड कर सके और जो है आप एक अच्छा प्रॉफिट बना सके। इसलिए आप लोग जो है इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, और अगर वीडियो पसंद आता है, एनालिसिस अच्छा लगता है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए अब जो है हम लोग यहाँ पे आपको स्क्रीन पे आ चुके हैं। पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है और ये निफ्टी फिफ्टी का चार्ट हम लोगों के सामने खुला हुआ है। सबसे पहले अगर हम लोग एक चीज देखेंगे, निफ्टी आपको कंटिन्यूअस एक डाउन ट्रेंड में था। यहाँ से अगर देखेंगे निफ्टी कंटिन्यूअस एक डाउन ट्रेंड में था, और डाउन ट्रेंड अगर आपको ऐसे नहीं पता चलता, आप क्लियरली देख सकते हैं जो कभी भी स्विंग हाई आपको यहाँ पे ब्रेक नहीं हो रहा था। स्विंग हाई आपको कंटिन्यू कंटिन्यूअसली यहाँ पे डिफेंड हो रहा था। अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो नीचे कंटिन्यूअसली जैसे जैसे मार्केट आपको नीचे आया, आपको एक चीज मैंने आप बताया था, डब्लू पैटर्न कभी भी बनता है वो एक डाउन ट्रेंड के बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, और एम पैटर्न कभी भी आपको दिखता है वो एक अप ट्रेंड के बाद जो है आपको यहाँ पे दे, देखना चाहिए। तो आपको पैटर्न कहाँ पे आइडेंटिफाई करना है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात है। इसलिए कभी भी आपको डाउन ट्रेंड में डब्लू पैटर्न देखना है और अप ट्रेंड में एम पैटर्न देखना है। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे, आपको यहाँ पे निफ्टी एक डाउन ट्रेंड में था, यहाँ पे आपको पुल बैक लिया। पुल बैक लेने के बाद अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो इस पुल बैक के बाद यहाँ पे एक एम पैटर्न का ब्रेकडाउन हुआ है, और ये बहुत ही ज्यादा आपको नैरो रेंज में हुआ था, और ये बहुत ही इफेक्टिव ट्रेड होता है अगर आप इंट्राडे के लिए लेना चाहे तो। यहाँ पे देखिए आपका स्टॉप लॉस ज्यादा बड़ा नहीं था, ऑलमोस्ट फिफ्टी पॉइंट का आपका यहाँ पे एस एल था, और टारगेट अगर देखेंगे नीचे की साइड जो है आपको यहाँ पे मोर देन एक सौ तीस पॉइंट का यहाँ पे आपको टारगेट अचीव हुआ है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो एक छोटा सा पुल बैक हुआ है, पुल बैक मतलब अप ट्रेंड। उसके बाद फर्स्ट टाइम नीचे जाना चाहा, नहीं जा पाया, सेकेंड टाइम फिर से यहाँ पे बायर्स आए। एक चीज से और आप यहाँ पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, यहाँ पे जो सेकेंड टाइम ग्रीन कैंडल बन रहा है ये बहुत ही आपको छोटा छोटा बन रहा है, जो कि आपको क्लियरली ये इंडिकेट कर रहा है जो बायर्स में स्ट्रेंथ नहीं है। उसके बाद यहाँ पे आपको ब्रेकडाउन होता है और ब्रेकडाउन होने के साथ आपको यहाँ पे एक सौ तीस पॉइंट का एक अच्छा मूवमेंट मिलता है। वापस से अगर आप इसको इस पैटर्न को ब्रॉडर टाइम फ्रेम में देखेंगे तो कुछ इस टाइप का पैटर्न आपको बनता हुआ दिखेगा। यहाँ पे आपको पुल बैक लिया, एक यहाँ पे बेस बनाया, सेकेंड टाइम जब ऊपर गया तो यहाँ पे आप देखिए इस लेवल को इसने क्रॉस नहीं किया है। वापस से दूसरे दिन गैप डाउन ओपन हुआ, फिर से ऊपर नहीं जा पाया। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे एक अच्छा ब्रेकडाउन हुआ। ब्रेकडाउन होने के बाद यहाँ पे एक्सपेक्टेड था जो आपको नीचे जाना चाहिए, क्योंकि एक तरह से अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक चैनल पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ है और चैनल पैटर्न ऑलमोस्ट आपको दो दिन यहाँ पे ट्रेड किया, उसके बाद इसका ब्रेकडाउन हुआ है। तो ये नो डाउट बहुत अच्छा पैटर्न यहाँ पे फॉर्म हुआ था, ब्रेकडाउन हुआ था, लेकिन वापस से देखेंगे पुल बैक हुआ, फिर से नीचे नहीं जा पाया और यहाँ पे एक आपको फिर से ऊपर की साइड ब्रेकआउट देखने को मिला। अब यहाँ पे बहुत से लोग अगर यहाँ पे इस पैटर्न को जानेंगे तो क्लियरली समझ जाएंगे यहाँ पे ट्रेंड आपको रिवर्स होने के लिए साइन दे चुका है। यहाँ पे एक अच्छा डाउन ट्रेंड था, अगर आप यहाँ पे देखेंगे एक अच्छा यहाँ पे डाउन ट्रेंड आपको दिख रहा था। डाउन ट्रेंड के बाद आपको नीचे जाना चाहा, नहीं जा पाया और यहाँ पे जो है आपको एक अच्छा डब्लू पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ और उसके बाद आप देखिए कितना अच्छा रैली हुआ। कंटिन्यूअस जो है आपको दूसरे दिन भी यहाँ पे बहुत अच्छा रैली देखने को मिला। इनफैक्ट यहाँ पे अभी तक रैली वहीं उसी रिवर्सल के बाद कंटिन्यू यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल रहा है। तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे एक डाउन ट्रेंड में डब्लू पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ और अगर यहाँ पे आप कॉन्फ्लुएंस देखेंगे एक बहुत ही अच्छा यहाँ पे बुलिश इंगल्फिंग कैंडल फॉर्म हुआ है। तो यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड आपको दिख रहा है, फर्स्ट टाइम पुल बैक लिया, नहीं जा पाया, फिर से पुल नीचे जाने की कोशिश किया, नहीं जा पाया, वापस से इस लेवल के ऊपर आपको क्लोजिंग दे दिया, एक अच्छा बुलिश इंगल्फिंग कैंडल बना। यहाँ पे आपको क्लियरली पता हो जाना चाहिए अब यहाँ पे ट्रेंड रिवर्स कर चुका है। उसके बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पे ट्रेंड रिवर्स किया, एक अच्छा मोमेंटम हुआ, नेक्स्ट डे आपको यहीं से मोमेंटम कंटिन्यू हुआ और वापस से यहाँ पे एक रेंज फॉर्म किया, एक आपको बहुत ही नैरो रेंज में मार्केट यहाँ पे ट्रेड किया और उसके बाद जब ब्रेकआउट हुआ तो यहाँ पे भी आपको एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिला। तो चैनल पैटर्न यहाँ पे आपको फॉर्म हुआ जो कि आपको एक ट्रेंड कंटिन्यूअस पैटर्न है, ट्रेंड कंटिन्यू होता है जब भी चैनल पैटर्न फॉर्म होता है और सेम डायरेक्शन में अगर ब्रेकआउट होता है तो ये आपको एक कंटिन्यूअस पैटर्न माना जाता है। तो अगर आप इन छोटी छोटी चीजों को देखेंगे तो आपको एक चीज समझ में आएगा जो आप यहाँ पे अर्ली आइडेंटिफाई कर सकते थे। सपोज बहुत से लोगों ने आपको इस ब्रेकडाउन के बाद आपको यहाँ पे पुट लिया होगा, उनका एस एल यहाँ पे होगा, लेकिन अगर उनको ये पैटर्न आइडेंटिफाई करने आता था तो वो यहीं पे अपने पुट को निकाल सकते थे, क्योंकि उनको पता चल जाता जो यहाँ पे आपको ट्रेंड रिवर्स हो सकता है, ट्रेंड रिवर्सल का साइन मिल चुका है, तो यहाँ पे जो है आपको ऊपर की साइड अब निकल सकता है। बेटर है यहाँ पे पोजीशन काट ले, वापस से अगर इसके नीचे जाएगा तो फिर हम लोग वापस से पुट ले सकते हैं, लेकिन आपका इतना बड़ा एस एल नहीं जाएगा। तो इन छोटी छोटी चीजों को जब आप ध्यान में रखेंगे तो ही आपको जो है यहाँ पे अर्ली यहाँ पे आप ट्रेंड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर नेक्स्ट डे यहाँ पे बात करेंगे, लास्ट ट्रेडिंग सेशन में आपको थर्सडे के ट्रेडिंग सेशन में अगर बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए थर्सडे के ट्रेडिंग सेशन में भी एक अच्छा आपको यहाँ पे ऊपर की साइड एक अच्छा अप ट्रेंड का मूवमेंट हुआ, वापस से यहाँ पे एम पैटर्न का आपको फॉर्मेशन हुआ और इस लेवल के अराउंड आपको यहाँ पे एक अच्छा ब्रेकडाउन हुआ। वापस से नीचे की साइड अगर देखेंगे तो यहाँ पे सोलह हज़ार चार सौ पचास तक का एक अच्छा जो है आपको मूवमेंट हुआ। और यहाँ पे भी एस एल आपको बहुत छोटा रखना था क्योंकि यहाँ पे एक अच्छा ऑलरेडी रेंज आपको फॉर्म हो चुका था। और जो लोग भी मेरा वीडियो कंटिन्यू देख रहे हैं उनको मैं कंटिन्यू बोलता हूँ जो आप लोग रेंज पे हमेशा ध्यान रखिए, अगर कहीं पे भी रेंज बन रहा है उस रेंज पे आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। अगर आपके उस ट्रेंड के डायरेक्शन में इसका ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होता है तो फिर आपको वहां पे एक अच्छा पॉइंट छोटे स्टॉप लॉस के साथ मिल सकता है। और वही यहाँ पे अगर देखेंगे हम लोग तो बहुत ही अच्छा एक नैरो रेंज बना, एम पैटर्न का यहाँ पे आपको ब्रेकडाउन हुआ और यहाँ पे देखेंगे तो आपको ज्यादा बड़ा स्टॉप लॉस नहीं था, ऑलमोस्ट साठ पॉइंट का एस एल था। नीचे की साइड अगर देखेंगे तो सोलह हज़ार चार सौ पचास के लेवल तक यहाँ पे आपको गया, ऑलमोस्ट जो है more than two one is to two point five का जो है यहाँ पे हम लोगों को रिस्क रिवार्ड रेशियो देखने को मिला। तो इसलिए ये छोटी छोटी चीजें आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो अभी भी अगर आप लोगों ने उन दोनों वीडियो को नहीं देखा है, डब्ल्यू पैटर्न और एम पैटर्न वाले वीडियो को, तो आप जो है वहां पे जाके देख सकते हैं, एंड स्क्रीन पे आपको लिंक मिल जाएगा, उससे आपको बहुत ज्यादा हेल्प मिलने वाला है। अब अगर हम लोग बात करें यहाँ पे बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी में भी जिस टाइम में आपको निफ्टी में यहाँ पे पैटर्न फॉर्म हुआ था, सेम आपको यहाँ पे बैंक निफ्टी में भी अगर देखेंगे, बैंक निफ्टी में भी सेम पैटर्न यहाँ पे फॉर्म हुआ था। एक डाउन ट्रेंड था, डाउन ट्रेंड के बाद यहाँ पे आपको एक डब्ल्यू पैटर्न फॉर्म हुआ और उसके बाद आपको यहाँ पे भी बहुत अच्छा मूवमेंट ऊपर की साइड हुआ। वापस से फिर आपको एक नैरो रेंज में स्टॉक यहाँ पे बैंक निफ्टी ट्रेड किया, फिर से ब्रेकआउट हुआ, एक आपको बहुत अच्छा मूवमेंट यहाँ ऊपर की साइड देखने को मिला। अगर और आगे हम लोग यहाँ पे चलेंगे तो यहाँ पे देखिए निफ्टी में हम लोगों को क्लियरली एम पैटर्न यहाँ पे दिखा था, लेकिन आप यहाँ पे बैंक निफ्टी में देखिए, बैंक निफ्टी ने यहाँ पे आपको डिसीव किया था। यहाँ पे अप ऊपर की साइड अपने डे हाई को क्रॉस किया, उसके बाद अगर यहाँ पे देखेंगे एक अच्छा पुल बैक लिया और यहाँ पे बैंक निफ्टी का आपको एम पैटर्न का ब्रेकआउट ब्रेकडाउन हुआ था। तो अगर यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो कभी भी आपको डे हाई जो है पंद्रह मिनट का हाई, वो एक इंपॉर्टेंट लेवल माना जाता है, उस लेवल को इसने क्रॉस किया और यहाँ पे देखिए एक अप ट्रेंड के बाद यहाँ पे भी क्लियरली आपको एक एम पैटर्न का फॉर्मेशन दिखा, उसके बाद ब्रेकडाउन हुआ, वापस से देखिए आपको कितना बड़ा एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। तो अगर आप यहाँ पे छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो यहाँ पे जो है आपको ये छोटी छोटी बातें बहुत ज्यादा हेल्प करेगी अर्ली आपको ट्रेड से एग्जिट करने में। अगर आप ट्रेड आपके अगेंस्ट जा रहा है तो आप अर्ली वहां पे एग्जिट कर सकते हैं या फिर आप वहां पे अर्ली अपने ट्रेंड रिवर्सल को पहचान सकते हैं। और यहाँ पे देखिए वही हुआ। उससे पहले अगर देखेंगे तो कहीं पे भी इसने अपने स्विंग हाई को नहीं क्रॉस कर रहा था, कहीं पे भी अगर देखेंगे तो स्विंग हाई को ये क्रॉस नहीं कर पा रहा था। यहाँ पे भी जैसे क्रॉस किया, यहाँ पे देखिए आपको एक अच्छा ब्रेकआउट, फिर आपको रिटेस्ट और वापस से एक अच्छा अपसाइड मोमेंटम। तो इसीलिए ये सभी छोटी छोटी बातों को आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। अगर यहाँ पे एक और स्टॉक की हम लोग बात करें, टी सी एस में आपको डेली चार्ट में यही पैटर्न फॉर्म हुआ है। अब यहाँ पे देखेंगे एक अच्छा डाउन ट्रेंड था, डाउन ट्रेंड के बाद फर्स्ट टाइम पुल बैक लिया, यहाँ पे वापस से सेलर्स आए, लेकिन यहाँ पे आपको इसने अपने स्विंग लो को डिफेंड कर लिया। थर्टी फोर हंड्रेड के पास जो स्विंग लो बना था उस स्विंग लो को डिफेंड कर लिया, वापस से ऊपर की साइड आपको यहाँ पे ब्रेकआउट हम लोगों को देखने को मिला। अब यहाँ पे उसी लेवल के अराउंड आपको ट्रेड कर रहा है, एक बार हो सकता है यहाँ से सपोर्ट लेके अब ऊपर की साइड ये स्टॉक आपको मोमेंटम कर सकता है। तो इस तरह से आपको ट्रेड को आइडेंटिफाई करना है, इस तरह से आपको पैटर्न को आइडेंटिफाई करना है। एक और चीज, बहुत से लोगों को यहाँ पे पैटर्न को आइडेंटिफाई करने में आपको प्रॉब्लम होता है, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे लाइन चार्ट लगा सकते हैं। अगर आप लाइन चार्ट लगाएंगे तो आपको क्लियरली यहाँ पे दिख रहा है स्टॉक एक अच्छे डाउन ट्रेंड में है, बाउंस किया, वापस से नीचे आया, यहाँ पे स्विंग लो डिफेंड हुआ, वापस से ऊपर की साइड आपको यहाँ पे ब्रेकआउट कर चुका है और यहाँ पे देखिए एक अच्छा डब्ल्यू पैटर्न आपको यहाँ पे दिख रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे निफ्टी के केस की बात करें तो निफ्टी के केस में भी आपको यहाँ पे क्लियरली दिख जाएगा जो डब्ल्यू पैटर्न का यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी सेम आपको दिख रहा है, एक डाउन ट्रेंड वापस से ऊपर गया, यहीं पे आपको नीचे ब्रेकडाउन दिया, वो मैंने आपको क्लियरली बताया था। यहाँ पे आपको बहुत से लोग ट्रैप हुए होंगे, उसके बाद आपको ऊपर की साइड ब्रेकआउट दिया और यहीं पे आपको अर्ली एग्जिट करने का मौका मिलता है। अगर आप इस ट्रेंड को आइडेंटिफाई वहां पे कर लेते तो आप वहां पे अपने पुट को जल्दी से काट के और वहां पे आप कॉल को राइड कर सकते थे।
या फिर आप अगर कॉल को नहीं भी राइट करना चाहते तो एटलीस्ट आप अपने शॉर्ट पोजीशन को वहां पे अर्ली कवर कर सकते थे। तो इसी तरह से छोटी छोटी बातों का आपको ध्यान रखना है और आपसे रिक्वेस्ट रहेगी जो आप उन दोनों वीडियो को जरूर जाके देखिए और फिर उसके बाद प्रैक्टिस कीजिए, जिससे कि आपको भी ये पैटर्न अपने डे टू डे ट्रेडिंग में दिखने लगेगा और उसके बाद आप भी इसके ऊपर जो है एक अच्छा प्रॉफिट बना सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।